तो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो स्वागत है फिर से एक नए एपिसोड में next in novel of swallow star. तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि यहाँ पर Luo Feng पे टियानचेन ने अटैक कर दिया होता है अपने सोल पावर से, और Luo Feng यहाँ अपने स्ट्रॉन्गेस्ट फ्लेम गॉड क्रिस्टल को यूज़ करके वहाँ पे ब्लास्ट करने वाला था। लेकिन तभी दिखाया जाता है कि Luo Feng को कोई बुलाने लगता है और Luo Feng के चारों तरफ एक एनर्जी कवर हो जाती है और वो किसी और ही जगह पे टेलीपोर्ट हो जाता है, एक एग्जिट के जैसा, जहाँ पे हर एक सैक्रेड स्पेस में अलग-अलग एग्जिट होता है। और अब फिर हमें टियानचेन को दिखाया जाता है जो कि यहाँ पे पहले तो रिग्रेट कर रहा था और उसे डर भी महसूस हो रहा था क्योंकि उसने Luo Feng को सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फ्लेम गॉड क्रिस्टल को निकालते हुए देख रहा था और उसी के साथ वो उसको डिटोनेट भी कर दिया होता है। अगर ये होता तो टियानचेन को बहुत ही ज़्यादा नुकसान होने वाला था, उसकी बहुत ज़्यादा अनडाइंग बॉडी डिस्ट्रॉय हो सकती थी। और फिर उसे दिखाया जाता है जो कहता है कि मैं सर्वाइव कर गया, मेरा लक इतना भी बुरा नहीं है, मैंने तो ची मैंग के साथ मिलकर एक एम्पर लिमिट तक को भी कंट्रोल कर लिया और मैंने सोचा कि मैं यहाँ पे लकी हूँगा, लेकिन अभी तो मैंने अपने मौत को ही देख लिया था और इससे मैं फिर भी ज़िंदा बच गया। ये लक है, ये मेरा लक ही है जिसके कारण मैं यहाँ पे बचा हूँ। और यहाँ पे वो सेलिब्रेट करने लगता है और वो सोचता है कि क्या यहाँ से मेरा नया ज़िंदगी शुरू होने वाला है। अभी तक तो देखा गया तियानचेन ने Luo Feng को मारने का प्लान किया था, लेकिन Luo Feng नहीं मरा होता है, जिसके कारण Luo Feng को भी तियानचेन के असली कलर के बारे में पता चल गया होता है। लेकिन अभी टियानचेन इसमें ज़रा भी रिग्रेटफुल नहीं होता है, वो अभी कार अपने ज़िंदगी के बारे में सोच रहा होता है कि अभी उसकी ज़िंदगी बच गई है, यहाँ पे उसके पास एक और लाइफ आ गई है, तो एक एनिमी को मारने से ज़्यादा यहाँ पे क्या हो सकता है। और वो सोचता है कि मेरे पास दो एम्पर लिमिट के स्लेव्स है और चीमैन की लेवल ऑफ स्ट्रेंथ तो मेरे ही बराबर है और इसी के साथ मेरी जो स्ट्रेंथ है वो और भी बढ़ने वाली है, तो आखिरकार मुझे ब्लेड रिवर एम्पर से डरने की क्या ज़रूरत है। और वो इन्हीं सब के बारे में सोच रहा होता है। और फिर हमें यहाँ पे आगे दिखाया जाता है, जिसके बाद वो कहता है कि जबकि मेरा ये प्लान फेल हो गया है तो मैं अपने तीनों एम्पर लिमिट्स जो कि डेमन साइड्स में है वहाँ पे उससे जाके हेवी एरो से डील करने वाला हूँ, क्योंकि अभी Luo Feng तो चला गया है लेकिन Luo Feng का सोल स्लेव हेवी एरो अभी तक यहीं पे है और वो यहाँ पे इमीडिएटली एक डिसीजन बना लेता है हेवी एरो और जी मैन को मारने के लिए, जिसके बाद वो उसकी तरफ चला जाता है। और फिर हमें यहाँ पे हेवी एरो को भी दिखाया जाता है जो कि Luo Feng को ऐसे किसी और भी एग्जिट में जाते देखकर क्या आता है मास्टर, और वो उसके पीछे जाने लगता है।
यहाँ पे हमें दिखाया जाता है Luo Feng को, जो कि उस एग्जिट से एस्केप कर जाता है, और हेवी एरो को दिखाया जाता है जो कि अभी थोड़ा सा काम भी होता है क्योंकि वो मरा नहीं होता है। और सोल स्लेव की यही बात होती है कि जब तक उसका मास्टर जिंदा रहेगा सोल स्लेव भी जिंदा रहेगा, लेकिन उसका अगर मास्टर मारा गया तो सोल स्लेव भी मारा जाएगा, जैसा कि हमने हुआन बो के केस में देखा था। और अब फिर हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जिसके चारों तरफ एक मिस्टीरियस एनर्जी उसे कवर अप किए होती है, जिसके कारण वो आराम से एग्जिट के द्वारा जा पा रहा होता है। और Luo Feng के माइंड में एक वर्ड सुनाई दे रही होती है जो कि उसे बुला रही होती कि चाइल्ड यहाँ मेरे पास आ। जैसे ही Luo Feng उस एग्जिट में एंटर करता है वो ऐसा नहीं लग रहा था कि Luo Feng एक फॉरबिडन स्पेस में आ गया हो, बल्कि वो एक ऐसे जगह पे आ गया था जहाँ पे कई सारे रंग बिरंगे पाथवे बने हुए होते हैं और ये बहुत ही सुंदर होता है। अब Luo Feng वहाँ पे उसी एनर्जी से कवर अप होता है और Luo Feng वहाँ पे कई सारे बड़े से सील स्टार को भी देख रहा होता है जिसके चारों तरफ बहुत बड़े बड़े पिलर्स भी मौजूद थे, उनमें से कई सारे ट्रेजर्स थे और इनमें से बहुत ही पावरफुल एनर्जी निकल रही थी और इसके कारण तो Luo Feng उन सबको साफ-साफ देख भी नहीं पा रहा होता है। और फिर यहाँ पे हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जो कि मेंटली हेवी एरो से कम्युनिकेट करते हुए कहता है कि हेवी एरो, हेवी एरो। यहाँ पे सोल स्लेव और मास्टर उन दोनों के सोल एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं। यहाँ पे जितनी भी ज़्यादा दूरियाँ क्यों ना हो वो फिर भी अपने सोल से एक दूसरे से कनेक्ट करके कम्युनिकेट कर सकते हैं। और जबकि दोनों यहाँ पे स्टार टावर में मौजूद है तो यहाँ पे जितना भी दूर क्यों ना हो उनकी सोल स्ट्रेंथ के मुताबिक वो आसानी से कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो हेवी एरो को दिखाया जाता है जो कहता है कि मास्टर क्या आप ठीक है? तो Luo Feng यहाँ पे कहता है कि हाँ मैं ठीक हूँ, लेकिन याद रखना टियानचन एविल है और उसने मुझे मारने की कोशिश की है और मैं लगभग मरने ही वाला था और मैंने ये सस्पेक्ट किया है कि डेमन साइड के बंदे ची मैन के भी उसके साथ डील करना पड़ जाएगा। लेकिन देखा जाए यहाँ पे तुम्हें अभी कू और बाकी सबको यहाँ बताना होगा और तुम्हें यहाँ से निकलना चाहिए और तुम जाके दूसरे ह्यूमंस के ग्रुप में जाके मिक्स हो जाओ और यहाँ पे पहले तुम्हें स्पेस और स्टार टावर को छोड़कर जाना होगा और बाहर मेरा इंतजार करना जब तक कि मैं लौट ना जाऊँ। तो Luo Feng यहाँ पे ये सब बोल के थोड़ा सा रिलैक्स भी हो जाता है और हेवी एरो इसके लिए मान भी जाता है। और यहाँ पे Luo Feng इन सब के बारे में सोच रहा होता है और Luo Feng कहता है कि आगे चल के मैं उससे अपना बदला जरूर लूँगा। और अब फिर यहाँ पे देखा जाए तो Luo Feng यहाँ आर्मी सिस्टम के मुताबिक उससे मार भी नहीं सकता था अभी के मर्तबा, लेकिन आगे चलकर Luo Feng कोई ना कोई रास्ता तो बनाने ही वाला था। और यहाँ पे अगर किसी आर्मी के एलाई को ही मारना मतलब ये हुआ कि Luo Feng पूरे ह्यूमन कैंप से ही दुश्मनी लेने वाला था और इसके कारण बहुत सारे पावरफुल वॉरियर्स उसका असासिनेशन करने के लिए तैयार हो जाएंगे।
इस लूफेंग कहता है कि मैं अभी आर्मी सिस्टम के अगेंस्ट नहीं जा सकता हूँ, लेकिन यहाँ पे ज़रूर कोई ना कोई लूप होल्स ज़रूर मौजूद होंगे, जैसे कि आर्मी सिस्टम अपने स्कैनिंग को यूज़ करके इन सारे पे रिलाई करते हैं और बैटल का डिसीजन यहाँ पे बनाने लगते हैं। और इन्हीं सब के बारे में लूफेंग सोचने लगता है, जिसके बाद वो कहता है कि अगर यहाँ पे जैसे मैंने टियानचेन को सीक्रेटली मार दिया तो यहाँ पे डिवाइसेस के बाद कोई भी जरिया नहीं होगा वो पता लगा सके कि मैंने उसे मारा था, लेकिन कुछ भी हो वो टियानचेन उसे मैंने ब्रदर की तरह माना था, आखिर उसने मुझे मारने की कोशिश कैसे की? यहाँ पे अगर मैंने उसको मारा नहीं तो आखिर मेरे मन को शांति कैसे मिलेगी? और लूफेंग अंदर ही अंदर गुस्सा हो रहा होता है और प्लान भी बना रहा होता है। और अब फिर यहाँ पे हमें बताया जाता है कि लूफेंग के दिमाग में ऐसे ही कई सारे थॉट्स आने लगते हैं, आखिर उसे क्या करना चाहिए। लेकिन अभी के मर्तबा वो तो मिस्टीरियस एनर्जी से कवर अप होता हुआ है और वो आगे उसी पाथवे की ओर बढ़ रहा होता है। और तभी दिखाया जाता है कि लूफेंग के चारों तरफ जो मिस्टीरियस एनर्जी होती है ना वो गायब सी हो जाती है और लूफेंग एक पाथवे पे आके लैंड करता है। तो यहाँ पे ऐसा लग रहा था कि लूफेंग एक फेदर की तरह हल्का हो गया है और वो जेंटली वहाँ पे खड़ा हो जाता है। जैसे ही लूफेंग वहाँ चारों तरफ देखता है उसे देखकर तो लूफेंग भी हैरान हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे एक बहुत ही बड़ा मिस्टीरियस श्राइन होता है जो कि बहुत ज़्यादा बड़ा था और उसमें टोटल नाइन थे और हर एक पिलर वो टेन थाउजेंड किलोमीटर लंबे होते हैं और सभी में कई सारे सील्ड स्टार मौजूद होते हैं और इसमें काउंटलेस सील्ड स्टार होते हैं। ऐसा लग रहा था कि पूरे के पूरे लाइन में बहुत बड़े गैलेक्सी मौजूद हो। यहाँ पे कई सारे काउंटलेस सील्ड स्टार थे जिसके लिए तो बाहर इतना ज़्यादा फाइट हो रहा था। अब लूफेंग उसके चारों तरफ देखने लगता है और तभी उसके थोड़े दूर में एक बंदा बैठा होता है। उसकी बॉडी स्नेक लाइक बॉडी होती है और ऊपर की बॉडी ह्यूमन लाइक होती है, जैसा कि क्वीन मेडुसा को ही देख लो। अब उसकी पर्पल बियर्ड होती है और आईलिड्स भी बहुत बड़ी होती है और उनमें से भी प्रेशर बहुत ज़्यादा निकल रही होती है, जिसके कारण तो कोई भी उसके सामने सबमिट करने को तैयार हो जाएगा। और उसकी एनर्जी वास्ट और एंडलेस थी, यहाँ पे कोई भी वायलेंट नहीं था, लेकिन फिर भी लूफेंग तो इसको रेसिस्ट नहीं कर सकता था। लेकिन तभी वहाँ पे एक एंशिएंट वॉइस लूफेंग को सुनाई देती है जो लूफेंग से कहती कि बच्चे यहाँ पर आओ। अब लूफेंग सोचने लगता है कि क्या यही वो बंदा है जो कि मुझे यहाँ पर लेकर आया है, और वो सोचता है कि इसकी जो प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा टेरिफाइंग है, इसकी प्रेशर वो सी हुओ नाइट से भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और ये तो प्राइमरी के सिटी लीडर के बराबर भी हो सकती है। क्या ये यूनिवर्स मास्टर लेवल बीइंग है? और लूफेंग इन सारी बातों से ही समझ चुका था कि यहाँ पे जो भी बंदा है उसके सामने लूफेंग रेसिस्ट नहीं कर सकता है, वो यहाँ पे चींटी के बराबर है। और लूफेंग जानता था कि जबकि उसके पास कोई रास्ता नहीं है तो यहाँ पे बस वो ओबे ही कर सकता था, उसकी हर एक बातों को मान सकता था।
फिर यहाँ पे सीन चेंज कर हमें श्राइन का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे उस काउंटलेस सील स्टार में दो बंदे खड़े होते हैं। एक तो वही स्नेक बॉडी वाला बंदा, वहीं पे दूसरा लूफेंग होता है। लूफेंग उसके पास जाता है और यहाँ पे वो सोचता है कि ये ग्रेट बींग्स ये तो ह्यूमन की जैसा ही लग रहा है, लेकिन अभी तक कोई भी पावर फाइनिकल रेसेस के बंदे में से कोई भी स्टार टावर को कंट्रोल नहीं कर पाया। आखिरकार स्टार टावर ने मुझे यहाँ पे क्यों बुलाया है? ये बीस्ट स्नेक आखिर ये उन्हीं रेसेस में से यहाँ पे क्या कर रहा है? और वो इन्हीं सब के बारे में सोचने लगता है। फिर इसके बाद लूफेंग उस बंदे के सामने जाता है और झुकते हुए कहता है एल्डर। अब यहाँ पे वो बंदा कहता है कि यहाँ बैठ जा। उसमें से बहुत ही पावरफुल एनर्जी निकल रही होती है और वो एक ग्राउंड की तरफ इशारा करता है। तो लूफेंग यहाँ पे भी शांति से बैठ जाता है और वो बहुत ही रिस्पेक्टफुल हो रहा होता है। यहाँ पे वो स्नेक लाइक बीइंग उससे कहता है कि क्या तुम यहाँ पे सस्पिशियस हो, ऐसा तो लगता ही है। और वो कहता है कि तुम ये सोच रहे होगे कि आखिर टावर तुम्हें क्यों बुला रहा है और बुलाने के बावजूद भी तुम उसके मास्टर क्यों नहीं बन पाए। यहाँ पे तुमने ये सोचा ही होगा कि तुम यहाँ पे जैसे ही आए कई सारे पावरफुल फॉरबिडन गार्ड्स तुम पे अटैक करना क्यों शुरू कर दिए और यहाँ पे आने के बाद ही यहाँ पे सील स्टार क्यों अपीयर हो गया। तो ये सब सुनकर तो लूफेंग शॉक हो जाता है, क्योंकि शुरुआत से लेकर लूफेंग अभी तक इन्हीं सब के बारे में सोच रहा होता है कि क्या ये सिर्फ एक कोइंसिडेंस है और या फिर कोई ऐसे ही हो सकता है। और फिर यहाँ पे वो बंदा कहता है कि मैं यहाँ पे बहुत ही लंबे अरसे से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ, ऑफ कोर्स मेरा यहाँ पे अभी क्लोन ही मौजूद है और मैं यहाँ पे पर्सनली आ जाऊँगा जब मुझे पता चला कि तुम यहाँ पे हो। तो इसके बाद वो कहता है कि चलो मैं खुद को इंट्रोड्यूस कराता हूँ, मेरा नाम है पूती और मैं इस स्टार टावर का गार्डियन हूँ और मैं यहाँ पे तुम्हारा welcome करता हूँ। तो ये सुनकर लूफेंग स्टन हो जाता है और कहता है कि क्या तुम इस स्टार टावर के क्रिएटर नहीं हो। अब ये सुनकर वो बंदा कहता है कि तुम यहाँ पे ये सोच रहे होगे कि यहाँ पे ये वंडरिंग मैनुअल क्या है, और वो कहता है कि नहीं, मैं यहाँ पे स्टार टावर को क्रिएट नहीं किया हूँ। और तुम ये भी सोच रहे हो कि आखिर स्टार टावर को किसने बनाया होगा। और पुटी यहाँ पे स्माइल करने लगता है और वो कहता है कि मैं यहाँ पे स्टार टावर क्रिएटर का पहला सर्वेंट हूँ, लेकिन यहाँ पे काउंटलेस ईयर के मुताबिक मैं यहाँ पे एक यूनिवर्स मास्टर बन चुका हूँ, जिसके कारण मेरे मास्टर ने मुझे अपना डिस्पल भी बना लिया है और मैं उनका फर्स्ट डिस्पल हूँ। और इसके बाद वो आगे कहता है कि मैं तो फर्स्ट डिस्पल हूँ, लेकिन उनका एक सेकंड डिस्पल भी है जो कि यानसन रेस का लीडर है। अब इसके बाद पूती लू फेंग को देखते हुए कहता है कि मेरे अंदर भी कई सारे बंदे मौजूद हैं, लेकिन मेरे भी सिर्फ दो डिस्पल से, और मैं लकी है कि यहाँ पे उन्होंने मुझे फॉलो किया और मेरे स्ट्रेंथ के कारण मैं इतना पावरफुल बन चुका हूँ। लेकिन आगे वो कहता है कि यानसन रेस और अर्थरिंग रेस ये यहाँ पे टीचर के प्योर बंदे हैं। यहाँ पे वो कहता है कि यहाँ पे दो कैंडिडेट्स थे जो कि अर्थ से आए हुए थे, लेकिन वो भी फेल हो गए थे और तुम यहाँ पे अर्थ से आने वाले तीसरे बंदे हो, अब यहाँ पे उसके कहने का मतलब ये था कि उसके मास्टर अर्थलिंग और यहाँ पे यानसन रेस से बहुत ही क्लोज थे। असल में उन्होंने ही उसे शायद बनाया होगा, हो सकता है यही है। और इसके बारे में मैंने आपको शॉर्ट्स में भी बताया था। तो आगे चलो, इसके बारे में और भी अच्छे से आप लोग जान जाओगे कि अर्थ आखिर बना कैसे। और फिर यहाँ पे आगे वो बोलता है कि अर्थ से तुम तीसरे बंदे हो जो कि यहाँ पे दो पहले आए थे लेकिन वो भी फेल हो गए। यहाँ पे स्टार टावर का क्रिएटर का अपने आप का मास्टर बनने का। और फिर वो आगे क्या आता है कि यहाँ पे 8.2 बिलियन ईयर्स के बाद दूसरा आया था। और वो आगे क्या आता है कि अगर तुम यहाँ पे सक्सीड बन गए तो तुम में यानसन रेस के लीडर की जैसे ही बन जाओगे और तुम और तुम अर्थलिंग रेस के लीडर बन जाओगे और तुम हमारे मास्टर के थर्ड डिस्पल भी बन सकते हो। लेकिन ये याद रखना कि अगर तुम फेल हुए तो यहाँ पे तुम्हारा उन दोनों की जैसा ही हाल होगा। और यहाँ पे फेल होने का मतलब यही है कि तुम मारे जाओगे, तुम्हें यहाँ कोई भी नहीं बचा सकता, चाहे कितने भी पावरफुल मास्टर्स क्यों ना आ जाए। तो ये सुनकर लू फेंग भी स्टन हो जाता है कि क्या, और लू फेंग तो यहाँ पर हैरान हो गया था कि यहाँ पे दो बंदे तो पहले भी आ चुके थे अर्थ से और यहाँ पे लू फेंग तीसरा था जो कि टोटल 8.2 बिलियन साल बाद आया होता है। और लू फेंग इन्हीं सब के बारे में सोचने लगता है कि आखिर यानसन रेस का लीडर और अर्थलिंग रेस के लीडर से उसका क्या कहना है, इसका मतलब क्या है, और ये यानसन रेस का लीडर और ये पोती आखिर है कौन है और इसका टीचर भी कौन है। और अब फिर यहाँ पे उसके दिमाग को दिखाया जाता है जहाँ पे लू फेंग के दिमाग में कई सारे डाउट आ रहे होते हैं और वो सोचने लगता है कि ये जो नेमलेस मैनुअल मुझे मिला था और स्टार टावर, लगता है उन दोनों के क्रिएटर दोनों सेम है। स्पेशली यहाँ पे यानसन रेस और अर्थलिंग रेस के बारे में ये जो बातें कर रहा है, क्या ये ह्यूज एक्स डोजो के फाउंडर के ऑलमाइटी ट्राइब वॉरियर से? और ऐसे ही लू फेंग के माइंड में कई सारे डाउट्स आने लगते हैं कि आखिर वो कौन पावरफुल बंदा है। लू फेंग उसकी तरफ देखने लगता है और वो कहता है कि क्या मैं यहाँ का थर्ड कैंडिडेट हूँ? तो पोती इस्तेमाल करते हुए कहता है कि अर्थ यहाँ तो सिंपली तुम लोगों का एक लिविंग प्लानट है जिसको कि तुम लोगों ने नाम दिया है, और यहाँ पे जो दो बंदे आए थे उनके टाइम के समय अर्थ का नाम दूसरा चीज़ था और वो अपने अपने अलग नाम से अर्थ को बुलाते थे। अब पहला कैंडिडेट जो यहाँ पे आया था वो अर्थ को सैनहाई वर्ल्ड कहता था और दूसरा जो बंदा आया था वो अर्थ को असल में ओरिजिन स्टार कहा करता था। और अभी तुम्हारा समय चल रहा है जो कि तुम अपने इस प्लानिट को अर्थ कह रहे हो। तो लू फेंग भी हामी करता है और इसके बाद वो आगे बताते हैं कि ऐसा कि दो रेसेस के बारे में तुमने जो बात किया तो मैंने अपने मास्टर को पहले फॉलो किया था, और अपने मास्टर के साथ मैंने पूरे के पूरे वास्ट यूनिवर्स को एक्सप्लोर करना शुरू कर दिया था। और बाद में आगे चल के मैंने काउंटलेस अमाउंट ऑफ एफर्ट्स से लेके एक प्लैनेट को चूज़ किया था और उस प्लैनेट को न्यूचर करना शुरू कर दिया था, जिसके कारण हम एक पावरफुल रेस बना सके। और वो कहता है कि ऐसे ही करके हमने वो रेस को तैयार किया जिसका नाम यानसेन रेस होता है। और और फिर वो आगे कहता है कि इसके बाद सर्वेंट्स के मुताबिक उन्होंने बाकी को भी चूज किया, उन्होंने बाकी प्लैनेट्स को भी न्यूचर करना शुरू कर दिया था और यहाँ पे जाके उन्होंने अपना दूसरा डिस्पल भी चूज किया था। और फिर वो आगे इस्तेमाल करते हुए और कहता है कि मैं यहाँ पे अपने ही रेस को लेकर आगे बढ़ाने लगा हूँ और ये अभी हमारे इस यूनिवर्स के पावरफुल रेसेस में से एक है। अब टोटल में देखा जाए तो यानसेन रेस ह्यूमैनिटी से बहुत ज़्यादा पावरफुल है और अर्थलिंग अभी इतना पावरफुल नहीं बन पाया है। जिसके बाद वो आगे और भी चीज़ें बताता है, जिसके बाद वो और भी चीज़ें आगे बताता है कि मैं अपने जूनियर और अपने यूनिवर्स मास्टर के साथ यहाँ पे कई पूरे यूनिवर्स में घूमा और कोई भी पाइनेकल बीइंग्स जो कि ह्यूमैनिटी में मौजूद हो, हमने उनसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि हम लोग इस यूनिवर्स के मोस्ट पावरफुल बीइंग में से एक आने लगे। जिसके बाद लू फेंग को दिखाया जाता है जो कि ये सब सुनकर तो उसकी सांसें ही थम जाती है और वो कहता है कि लेकिन आपका क्या एल्डर पुटी। तो ये सुनकर वो हंसते हुए कहता है कि तुमने मेरा नाम नहीं सुना। जिसके बाद वो लू फेंग की तरफ देखकर स्माइल करते हुए कहता है कि क्या तुमने टीपू नाम के बारे में सुना है। तो ये सुनकर लू फेंग की आंखें चमक उठती है, वो कहता है टीपू। और यहाँ पे लू फेंग ने टेन थाउजेंड सोल कंट्रोल मैनुअल को सीखा होता है, उसे खरीदा भी होता है, जिसका क्रिएटर कोई और नहीं टीपू होता है। और वो सोचने लगता है कि क्या ये पोती था या फिर टीपू था, और इन्हीं सब के बारे में सोचने लगता है। तो वो कहते हैं कि यहाँ पे मेरा कोई भी ऐसा एम्बिशियस नहीं है, मैं अपने जूनियर के रेसेस के बारे में जानता हूँ और उसके अपने अपने अलग टेरिटरीज है, वो एक सुपर पावर बन चुका है जो कि मेरे टीचर के जैसा ही था। लेकिन टीचर ने दोनों और यानसेन रेस के बंदे को भी वैल्यू किया है और उन दोनों बंदों के लिए उन्होंने अलग से ट्रेजर्स को यहाँ पे प्रिपेयर कर लिया है। और मेरा जूनियर अभी बहुत ज़्यादा ट्रेजर को रखे हुए हैं और वो भी मुझसे बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बन चुका है। जिसके बाद वो कहता है कि मैं यहाँ पे रुका हुआ हूँ ताकि मैं ह्यूमैनिटी के साथ रह सकूँ। जिसके बाद वो और आगे चीज़ें बताता है कि लेकिन मैंने यहाँ पे कोई भी मतलब नहीं है। लेकिन वो कहते हैं कि अभी के मर्तबा मेरा कोई भी ऐसा इरादा नहीं है कि मैं अपने रियल स्ट्रेंथ को तुम्हारे सामने बताऊं, जबकि तुम यहाँ पे टीचर के द्वारा ही लाए गए हो, इसलिए मैं यहाँ पे अपने आप को लो प्रोफाइल में रखना चाहता हूँ। और मैंने अपने क्लोन को भी यहाँ पे रखा हुआ था ताकि वो यहाँ पे सबको डिमॉन्स्ट्रेट कर सकें। अब लू फेंग तो कुछ नहीं कर सकता है और इन सब के बारे में फिर से वो सोचने लगता है। अब यहाँ पे पूती और लू फेंग के बारे में बहुत ज़्यादा बातें होती हैं जो कि कुछ कुछ बोरिंग भी लग सकती है और कुछ कुछ एक्साइटमेंट भी हो सकती है जिसमें आपको नया जानने के बारे में समझ सकें। तो यहाँ पे मैं कुछ बेकार बातों को स्किप करने वाला हूँ। या फिर पूती आगे कहता है कि यहाँ तक कि टीचर ने यानसेन रेस को भी कंटिन्यू कर दिया था, उन्हें बना लिया था, लेकिन फिर भी टीचर सेटिस्फाइड नहीं हुए थे और टीचर ने ये जाना कि उन्हें सबसे पहले एक बेसिक लेवल ऑफ टैलेंट को बनाना होगा और यहाँ पे एक बंदे में सोल एवोल्यूशन बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है और उन्होंने बहुत ही लंबे समय और टाइम और एफर्ट को देकर तुम्हारे रेस को बनाया, जो कि अर्थलिंग रेस होता है, जो कि एक प्योर सोल बर्थ होता है, मतलब कि तुम जन्म में ही एक प्योर सोल बन जाते हो। जिसके बाद वो पूटी आगे बताता है कि टीचर ने बहुत ज़्यादा टाइम लगाया था इस हेवनली टेक्निक को बनाने के लिए और ये नाइन मैनुअल वॉल्यूम ये तुम्हारी बॉडीज को इवॉल्व करा सकती है और ये इस पावरफुल यूनिवर्स में से बहुत ही पावरफुल रेसेस की जितनी तुम्हारी पावरफुल रेस कर सकती है। और पुटिस की आईज चमकते हुए कहती है कि यहाँ पे नेचुरली देखा जाए तो सोल नाइन वॉल्यूम मैनुअल का एक एक्सेप्शन है और ये तुम्हारे साथ मिलकर एक बेस्ट कॉम्बिनेशन बना सकता है। तो ये सुनकर लू फेंग की सांसें भी थम जाती है, क्योंकि ये जो ग्रेट बीइंग होती है वो सिंपली हेवनली होते हैं। और यहाँ पे लू फेंग का रेस एक एक्सेप्शनल था जहाँ पे उन्हें बहुत ही टाइम देकर बनाया गया था। अब पूटी आगे कहता है कि लेकिन फिर भी यहाँ पे जब वो इस प्रोसेस को कर रहे थे तो मैनुअल यहाँ पे यूनिवर्स लॉ खुद रिजेक्ट कर रही थी, मतलब जो मैनुअल उन्होंने बनाया था वो यूनिवर्स के लॉ के भी खिलाफ जा रही थी और यहाँ तक कि ये बन चुका था। अब यहाँ तक कि वो मैनुअल बन चुका था और इस चीज़ को उन्होंने अर्थलिंग को सौंप दिया था, लेकिन फिर भी यूनिवर्स के लॉ के मुताबिक वो इस मैनुअल की मेमोरी को मिटाने गए थे। लेकिन टीचर की जो पावर थी वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी, जिसके कारण ये यूनिवर्स की लॉ उन पर असर नहीं कर पाया था और वो इसके कारण आराम से इसको ट्रेन कर पा रहे थे। अब चलो मैं इसको अच्छे से समझा देता हूँ। अब हुआ क्या था कि, कि पुटी जी के जो मास्टर होते हैं उन्होंने दो रेसेस को बनाया था, एक तो यानसान रेस को, एक अर्थलिंग रेस को। अब यानसान रेस उन्होंने अच्छे से परफेक्ट तरीके से नहीं बनाया होता है, जिसके कारण वो सोचते हैं कि हर एक बीइंग का सबसे ज़्यादा पावरफुल होता है सोल, और अगर हमने उसके सोल को स्ट्रॉन्ग कर दिया तो यहाँ पे वो बहुत ही पावरफुल बीइंग बन सकते हैं। इसी कारण उन्होंने बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट किया और फिर अर्थ को बनाया जिसके सोल बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती है और वो अपने सोल को स्ट्रेंथ कर सकते हैं। और इसी के साथ उन्होंने नाइन वॉल्यूम भी बनाया जिसके कारण वो अपनी बॉडी और सोल को मल्टीप्लाई करके एम्पलीफिकेशन में डाल सकते हैं और अपने आप को पावरफुल बना सकते हैं। लेकिन जो उन्होंने मैनुअल बनाया होता है वो यूनिवर्स लॉ के भी खिलाफ जा रहा था और यूनिवर्स लॉ अपने टीचर को वहाँ पे सब कुछ भुलाने दे रहा था, मतलब कि अपने पावर से उस मैनुअल को ही नॉन एग्जिस्टेंस बना रहा था ताकि इस मैनुअल को इस यूनिवर्स में ना लाया जाए। लेकिन पूती के जो मास्टर होते हैं वो बहुत ज़्यादा पावरफुल होते हैं और यूनिवर्स लॉ उन पर कोई भी काम नहीं करता, जिसके कारण वो आराम से इन सारे मैनुअल्स को याद रख पाते हैं। अब ये सुनकर तो लूफेंग शौक हो जाता है और वो कहता है कि क्या मेमोरी वाइप भी हो सकता है, लेकिन फिर भी उन्होंने इस हेवनली टेक्निक को याद रखा। यहाँ पे पूटी आगे कहता है कि हाँ तुमने सही कहा, जब टीचर यहाँ से चले गए तो यहाँ पे पता नहीं वो कहाँ चले गए। और फाइनली उन्होंने कई सारे स्पेशल ट्रेजर्स भी लाए होते हैं जिनका नाम हेवनली सोल क्रिस्टल होता है, जिसके साथ उन्होंने पूरे के पूरे मैनुअल को ही रख लिया था। और उन मैनुअल्स में अनबिलीवेबल पावर होती है जो कि ह्यूमन और अर्थ को एक साथ मिला सकती हैं और यहाँ पे वो एक दूसरे को एक्वायर कर सकते हैं। अब यहाँ पे लूफेंग पूछता है कि आखिरकार लॉज ने उनके मेमोरीज को अफेक्ट क्यों नहीं किया, और लूफेंग ये समझ जाता है कि जो उससे ब्लैक मेटल बोर्ड्स मिले होते हैं वो असल में वही मैनुअल्स होते हैं। तो पूटी उससे कहता है कि यहाँ पे उनके पास हेवनली सोल क्रिस्टल्स होते हैं और टीचर ने पहले ही कह दिया था कि यूनिवर्स लॉ बहुत ही फेयर से काम करता है, यहाँ बिना किसी एब्सोल्यूट के, लेकिन यहाँ पे ऑलवेज एक चांस बना रहता है। और उन्होंने उस क्रिस्टल के मुताबिक उससे नाइन मैनुअल्स को बना लिया और उसमें उन्होंने उस टेक्निक को जड़ दिया जिसके कारण यूनिवर्स लॉ उसमें कोई भी अफेक्ट नहीं हो पा रहा था। लेकिन इसको करने के लिए सिर्फ एक ही शॉट बाकी था। तो ये सुनकर लूफेंग स्टन हो जाता है। तो पोटी कहता है कि हाँ एक ही शॉट होता है और क्रिस्टल के अंदर नाइन वॉल्यूम्स मौजूद है, लेकिन इसका एक ड्रॉबैक है कि ये सिर्फ एक ही बार पास आउट हो सकता है। और यहाँ पर एक और रूल है कि जब तक वो वॉरियर यहाँ पे जिंदा होगा और उसने उस टेक्निक को लिए होगा तब तक ये किसी और को पास नहीं किया जा सकता है। लेकिन जैसे ही वो वॉरियर मारा जाएगा तो वो उस टेक्निक को पास आउट कर सकता है, वो फिर से बन जाएगा। और वो कहता है कि जबकि यहाँ पे तीन अर्थरूम रेस आ चुके हैं जिनमें से एक तुम हो, तो यहाँ पे पहला तो मर चुका था क्योंकि उसकी पावर बहुत ज़्यादा थी, और दूसरा तो यहाँ पे क्रिस्टल को पास ही नहीं कर पाया था और इसके कारण दूसरा भी मारा गया था, लेकिन तुम तीसरे हो। और जैसा कि तुम जानते ही हो कि ये हेवनली सोल क्रिस्टल ऐसा है कि वो एक साथ दो कैंडिडेट के साथ नहीं रह सकता है जब तक कि एक मरेगा नहीं। अब ये सुनकर तो लूफेंग कम्प्लीटली स्पीचलेस हो जाता है क्योंकि इस यूनिवर्स के लॉ से वो भली भांति परिचित होने लगा था और ये बहुत ही स्पेशल था और एक रेयर भी था, जैसे कि नाइन वॉल्यूम मैनुअल जिसको बनाना और भी ज़रा हार्ड था और इसको रखने के लिए एक स्पेशल वेसल की रिक्वायर होती है और इसको ट्रेन करने के लिए तो और भी ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन यहाँ पे पूती को दिखाया जाता है जो आगे लूफेंग से कहते हैं कि टीचर ने यानसान रेस को वैल्यू दिया है, लेकिन उन्होंने अर्थरूम रेस को और भी ज़्यादा वैल्यूबल माना है, उन्हें और भी ज़्यादा वैल्यू किया है। और यहाँ पर यानसन रेस के जो लीडर हैं वो मेरा जूनियर है, जिसके बाद वो और भी आगे कई सारे बातें बताता है और वो कहता है कि मेरे टीचर ने अपने सभी डिस्पल्स के लिए कई सारे ट्रेस का भी बंदोबस्त किया हुआ है। तो लूफेंग यहाँ पे एल्डर पुटी से पूछता है कि आपके टीचर जो एक ग्रेट बीइंग है तो आखिर उन्होंने दोनों यानसान और अर्थरुंग रेस को क्यों बनाया? अब यहाँ पे ऐसी कई सारे बातें होती हैं। तो ये सुनकर पूती उससे कहते हैं कि अगर टीचर के लेवल के मुताबिक देखा जाए तो वो इस यूनिवर्स में ऑलरेडी इनविजिबल कहलाए जा सकते हैं और तुम्हें इन सब के बारे में इतना सोचने की ज़रूरत नहीं है। और बात रही यहाँ पे यूनिवर्स की स्ट्रॉन्गेस्ट में, तो यहाँ पे उन्हें तो पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन तक भी टीचर को बुलाया करते थे, लेकिन हमारे टीचर बहुत ही आलसी थे उन सबको परेशान करने के लिए। तो Luo Feng भी पूछता है कि क्या उनके लीडर बनने के लिए? तो यहाँ पे पूटी आगे उसे समझाते हुए कहता है कि हाँ तुमने सही कहा। तो ये सुनकर Luo Feng सोचने लगता है कि आखिर ऐसे कैसे हो सकता है कि पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन भी उसके टीचर को अपना लीडर बनने के लिए बुला लाया, क्योंकि यहाँ पे स्ट्रॉन्गेस्ट पावर जैसे कि होंग अलायंस, ये सब स्पेस बीस्ट अलायंस या फिर बग रेस अलायंस, ये सभी पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन में से एक है और उनके पास पाइनिकल लेवल की स्ट्रेंथ होती है। उनमें भी कई सारे यूनिवर्स मास्टर मौजूद होते हैं और वो सभी नाइन डोमेन अलायंस या फिर बाकी सभी ऑर्गेनाइजेशंस के तरह से होते हैं जो कि सिंपली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं। और नाइन डोमेन अलायंस में ही जो कि एक लाख रेसेस से मिलके बना होता है और पावर के टर्म्स से देखा जाए तो वो लोग तो ह्यूमन और बग अलायंस से भी ज़्यादा पावरफुल होते हैं ये नाइन डोमेन्स अलायंस वाले। और उनके पास टोटल 50 मिलियन एम्प्रस होते हैं और लगभग एक लाख नाइट्स की पावर रखने वाले बंदे होते हैं और साथ ही साथ टेन यूनिवर्स मास्टर। अब यूनिवर्स मास्टर आप Luo Feng के मास्टर के साथ कंपेयर कर सकते हो जो कि प्राइमेट केओस सिटी लीडर है। यहाँ पे उनके नाइन डोमेन अलायंस में ही दस यूनिवर्स मास्टर मौजूद थे और स्ट्रेंथ के मुकाबले देखा जाए तो यहाँ पे जितने भी बंदे थे वो एक दूसरे के बराबर थे, मतलब दस यूनिवर्स मास्टर की स्ट्रेंथ एक दूसरे की जितनी बराबर थी, लेकिन फिर भी उन्होंने हमारे टीचर को बुलाया, इनवाइट किया ताकि वो उनके लीडर बन सके। क्या तुम जानते हो कि आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया? तो ये सुनकर Luo Feng भी शौक हो जाता है कि आखिर ये कैसे हो सकता है। अब होंग अलायंस के बारे में बात की जाए तो उसमें सिर्फ तीन मिलियन एम्प्रेस मौजूद है और सिर्फ दस हज़ार में ही नाइट्स की मौजूद है। और यूनिवर्स मास्टर के बारे में देखा जाए तो वो अभी तक क्लियर नहीं था कि होंग अलायंस में कोई यूनिवर्स मास्टर मौजूद है या फिर नहीं। और वो सोचने लगता है कि एक यूनिवर्स मास्टर इस वास्ट यूनिवर्स में पाइनिकल बैंक की तरफ देखा जाता है, आखिरकार उन्होंने टीचर को क्यों बुलाया? यहाँ तक कि एक लाख रेसेस के बंदे भी इनके सामने झुकने के लिए तैयार थे। यहाँ तक कि यूनिवर्स मास्टर जिसको मार पाना लगभग नामुमकिन के जैसे होता है, वो पूटी के टीचर के सामने झुकने के लिए तैयार थे। अब यहाँ पे पूती भी यही चीज़ बोलता है कि आखिर तुमने सोचा है कि आखिर सब लोग अपने टीचर को लीडर क्यों बनाना चाहते थे? तो इसका जवाब भी सिंपल है, ये इसलिए क्योंकि हमारे टीचर इतने ज़्यादा पावरफुल थे कि वो आराम से किसी भी यूनिवर्स मास्टर या फिर उससे लोअर बीइंग को रिवाइव कर सकते थे। तो ये सुनकर लू फेंग की सांसें थम जाती है कि क्या यहाँ पे वो किसी भी यूनिवर्स मास्टर बीइंग को भी रिवाइव कर सकते हैं। अब लू फेंग एक लंबी सांसें लेता है और उसे याद आता है कि कैसे प्राइमर के उस सिटी लीडर ने उससे कहा था कि यहाँ पे अगर वो किसी भी एम्पायर को रिवाइव करने की कोशिश करेंगे तो वो भी आराम से एक बैक स्लैश को फेस करेंगे। यहाँ पे उसको विथस्टैंड तो कर सकते हैं, लेकिन फिर भी वो थोड़ा सा इंजर्ड हो गए। लेकिन अगर उन्होंने एक नाइट को रिवाइव किया तो उसका बैक स्लैश इतना ज़्यादा पावरफुल होगा कि आराम से वो बहुत ज़्यादा इंजर्ड हो जाएंगे। और अगर यहाँ पे उन्होंने टियांसी पैलेस लीडर या फिर जियो लुओ डू को, जो कि ग्रेट वॉरियर्स थे, उन सबको रिवाइव करने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे प्राइमर के उस सिटी लीडर तो मारे भी जाएंगे। और जितना तक लू फेंग अभी जानता था कि यहाँ पे सिटी लीडर यूनिवर्स मास्टर में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट में से एक था और वो ह्यूमैनिटी के टॉप थ्री बैंक्स में से आते थे। यहाँ पे पोटी उससे कहता है कि क्या तुम्हें पता है कि कुछ पावरफुल नाइट्स की पावर इतनी होती है कि वो आराम से यूनिवर्स मास्टर को टक्कर दे सकते हैं और उन सबको रिवाइव करना मतलब ये हुआ कि यहाँ पे उनके बारे में बैकस्लैश पड़ना, इससे उनकी जान भी जा सकती है और वो उन सबको रिवाइव भी कर सकते हैं। अब एक नाइट को रिवाइव करने से भी बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन अगर वो मरते गए मरते गए और फिर से जिंदा होते गए तो इसके कारण उनकी पावर लगातार बढ़ते ही जाएगी और मोस्ट पाइनिकल स्ट्रेंथ जो कि इस यूनिवर्स में मौजूद है वो और भी पावरफुल होती जाएगी। और फिर पूती आगे कहता है कि यहाँ पे टोटल सिक्स पाइनिकल रेसेज है जिनमें कि अपने अपने स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर मौजूद है जो कि किसी को भी यहाँ रिवाइव कर सकते हैं, जैसे कि ह्यूमन रेस में ह्यूज एक्स फाउंडर हैं। और फिर वो आगे कहते हैं कि इन सिक्स पाइनिकल रेसेस के बाहर में भी ऐसे कई सारे स्पेशल लाइफ फॉर्म से, जैसे कि तुम्हारे टीचर जो कि किसी भी ग्रुप में नहीं रहते हैं और वो यहाँ पे इस यूनिवर्स में बहुत ज़्यादा पावरफुल थे, उनके ज़्यादा लाइफ फॉर्म आ पाना बहुत ही मुश्किल होता है। यहाँ पे सिक्स पाइनिकल के बाहर में भी स्पेशल लाइफ फॉर्म्स होते हैं जो कि आराम से किसी भी ट्रिलियंस ऑफ रेसेस को क्रिएट कर सकते हैं और उन्होंने ही जैसे तुम्हारे यांसी रेस और अर्थलिंग को बनाया होता है। और ये टीचर बहुत ज़्यादा पावरफुल थे। पोटी लू फेंग की तरफ देख कर क्या आता है कि यहाँ पे एक अलायंस को एक बहुत ही पावरफुल लीडर की ज़रूरत होती है ताकि वो यहाँ पे बिना किसी बैटल के ही सब चीज़ को कर सके। अगर बैटल में भी जाए तो उनका लीडर इतना ज़्यादा पावरफुल होना चाहिए कि वो आराम से उन्हें रिवाइव कर सके, जिसके कारण एनिमी भी उससे डरा करेगा। और इसके ज़्यादा स्पेशल एबिलिटी क्या हो सकता है कि तुम मरने के बाद भी रिवाइव हो सकते हो। इसी कारण तो हमारे टीचर को यहाँ पे लीडर बनाने के लिए कहा गया था, लेकिन हमारे टीचर यहाँ पे अकेला काम करना ही पसंद करते हैं। वो इन छह पाइनिकल रेसेस में यहाँ कोई भी अंदर नहीं जाना चाहते हैं।
उनके अलग भी स्पेशल गोल्स है जो कि उन्हें पूरा करना है। और यहाँ पे उनका फल था जो कि यानसन रेस और अर्थरिंग रेस था जो कि उनकी किस्मत से बनाई गई होती है। और फिर वो आगे लू फेंग से कहते हैं कि ऑफ कोर्स अगर तुम यहाँ पे सक्सीड हो जाओगे तो तुम यहाँ पे उनके थर्ड डिस्पल बन जाओगे, और अगर ऐसा हुआ तो तुम्हारी जो फ्यूचर लिमिट होगी वो बाउंडलेस हो जाएगी। तुम आराम से यूनिवर्स मास्टर बन सकते हो और अर्थलिंग रेस को आराम से डोमिनेट कर सकते हो। ये नामुमकिन भी नहीं है, तुम आराम से ही चूज कर सकते हो कि तुम्हें ह्यूमैनिटी के साथ रहना है या फिर तुम एक अपर एचलन बन सकते हो। तुम हमारे सीनियर के जैसे भी बन सकते हो जो आराम से अपनी अलग टेरिटरी बना सकती है। और यहाँ पे तुम्हारे अलग अलग चॉइसेज है, अगर तुम यहाँ पे पास हो जाते हो, ऑफ कोर्स अगर तुम यहाँ पे फेल हो गए तो यहाँ पे तुम उन्हीं दोनों बंदों के द्वारा ही जैसे ही मारे जाओगे, और तुम्हारे मरने के बाद यहाँ पे फोर कैंडिडेट के आने का इंतजार रहेगा। या फिर हमें श्राइन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे पूती लू फेंग की तरफ देख रहा होता है और वो कहता है बच्चे तुम अर्थ पर के मोस्ट एक्सेप्शनल स्टूडेंट्स हो और तुमने यहाँ पे कई सारे हिडन टेस्ट को भी पास कर लिया है, और यहाँ पे एक ही लाइफ और डेथ पार्ट है जो कि तुम्हें पास करना है जिससे तुम आगे बढ़ सकते हो। अगर तुम जिंदा रहे तो यहाँ पे एक ट्रू लीडर अर्थलिंग के बन जाओगे, लेकिन तुम्हारे पास एक ही चांस होगा और ये चांस तुम्हें गंवाना नहीं चाहिए। लू फेंग यहाँ पे शौक हो जाता है कि क्या यहाँ पे मैं टीचर के लेवल तक पहुँच सकता हूँ। अब देखा जाए ग्रेट बे तो यहाँ पे ये यूनिवर्स बहुत ही बड़ा था और लू फेंग जानता था कि वो अभी इस मुकाम पे founder of huge X dojo या फिर होंग अलायंस किसी का भी मैच नहीं कर सकता। तो पूती कहता है कि हाँ ये हो सकता है, ऑफ कोर्स ये एक पॉसिबिलिटी है क्योंकि यहाँ पे सब चीज़ लॉ ऑफ ट्रेनिंग ये सब पे रिलेटेड है जो तुम टेक्निक सीखते हो, लेकिन ये तुम्हें खुद पे रिलाई करना होगा, तुम्हें खुद से अपने आप को पावरफुल बनाना होगा। जैसे कि तुम यानसन रेस के लीडर को ही देख लो, यहाँ पे उन्होंने ट्रिलियंस ऑफ ईयर्स तक खुद को ट्रेन किया, लेकिन फिर भी वो अभी तक टीचर से वीक है। तो लू फेंग भी हाँ ही करता है कि हाँ ऐसा है ही, हमें खुद से मेहनत करना पड़ेगा। अब एक्चुअली देखा जाए तो यानसन रेस के जो लीडर होती हैं जो कि यूनिवर्स में से पावरफुल वॉरियर्स में से एक आते हैं, यहाँ तक कि ह्यूमैनिटी भी उसको चैलेंज करने का हिम्मत नहीं रखता है। वो ऑलरेडी इतने ज़्यादा पावरफुल हो सकते थे, लेकिन फिर भी यहाँ पे वो अपने टीचर के लेवल पे नहीं पहुँचा था। अब लू फेंग पूछता है कि आखिर ये फाइनल लाइफ और डेथ पार्ट क्या है, आखिर ये क्या है। तो पुटी कहता है स्टार टावर, यहाँ का फाइनल चैलेंज ही यहाँ पे तुम्हें ये है कि तुम्हें स्टार टावर को यहाँ पे अपने अंदर सबमिट करना है, तुम्हें स्टार टावर का मास्टर बनना होगा। तो लू फेंग शौक हो जाता है कि क्या स्टार टावर मुझे उसका मास्टर बनना होगा। अब यहाँ पे लू फेंग का लाइफ एंड डेथ बैटल होने वाला है जो कि हम अगले एपिसोड में देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।